ओम नमः शिवाय, जय श्री रामचंद्र। आज मैं आपको बताऊंगा कि मैनिफेस्टेशन क्या होती है और उसे कैसे पूरा करें। बहुत बार आपने अनेक जगहों पर इस शब्द को सुना होगा, पढ़ा होगा, मैनिफेस्टेशन कीजिए, पैसे की मैनिफेस्टेशन कीजिए, धन की, घर की, किसी भी चीज़ की कीजिए, वो चीज़ पूरी हो जाएगी। इसे हम साधारण भाषा में, हिंदी में, संस्कृत में कहते हैं संकल्प। आप संकल्प लें और आपका संकल्प पूरा हो जाएगा। यह कोई बहुत नई टेक्निक नहीं है या बहुत कोई नई विद्या नहीं है। भगवान श्री कृष्ण ने दूसरे गीता के दूसरे और दसवें अध्याय में अनेक श्लोकों में इसका वर्णन किया है। वो श्लोक मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे लिख दिए हैं, आप उन्हें ध्यान से पढ़ सकते हैं और उनका अध्ययन कर सकते हैं। और इस मैनिफेस्टेशन के संकल्प को, संकल्प की साइंस को आप थोड़ा अच्छे से समझ सकते हैं। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैनिफेस्टेशन सफल क्यों नहीं होती। आपने ज़रूर कभी ना कभी जीवन में कुछ संकल्प किया होगा, किसी वस्तु की इच्छा प्रकट की होगी, लेकिन वो इच्छा पूरी नहीं हुई। हाँ, कभी-कभी हो भी गई, कभी-कभी वो इच्छा पूरी हो गई, कभी इच्छा वो पूरी नहीं हुई। क्यों हुआ ऐसा? कभी-कभी तो तीर निशाने पर लगा, कभी वो तीर चूक गया। जो तीर निशाने पर लगा आपको सफलता मिली, उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। जहां आप चूक गए उसके बारे में बात करेंगे, ताकि भविष्य में आप उसे ठीक प्रकार से कर सकें। जब आपका मन बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होगा, जब बहुत सारे विचार, विचारों का जाल आपको जकड़ लेगा, जब आपका एक विज़न क्लियर नहीं होगा, आपका फोकस क्लियर नहीं होगा, तब संकल्प भी आप ना ठीक से ले सकेंगे और ना ही उसे पूर कर, पूरा कर सकेंगे। और तभी आप जिसे कहते हैं मैनिफेस्टेशन की, मैनिफेस्ट किया किसी चीज़ को, और क्योंकि मन में कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा थी, मन में दुविधा बहुत ज़्यादा थी, इसलिए मन ने उसको एक्सेप्ट किया ही नहीं, हमारे सबकॉन्शियस माइंड ने उसको एक्सेप्ट किया ही नहीं। इसीलिए जब आप ध्यान करते हैं, जब आप साधना करते हैं और आप बहुत ही उस समय विचार शून्य होते हैं, और आप तब जिस भी वस्तु का, जिस भी चीज़ का, जिस भी व्यक्ति का संकल्प मन में धारण करेंगे, वह अवश्य पूरा होगा। इसे आप ज़रूर ही ट्राई करें और मुझे अवश्य ही बताएं कि आपको कितनी सफलता मिली। और एक और महत्वपूर्ण बात, आने वाले इस रविवार 6 अक्टूबर से हम एक कोर्स शुरू करने जा रहे हैं, स्वर साधना का कोर्स, जिसमें मैं आपको Swar vigyan के माध्यम से ना ही सिर्फ संकल्प लेना बल्कि सोना, जागना, खाना पीना, स्वर को कैसे जीवन में लाएं और बहुत सारे उसके कंटेंट हैं, लगभग पंद्रह विषय हैं। आप इन नंबरों पर जब आप व्हाट्सएप के नंबर पर संपर्क करेंगे तो आपको पूरी जानकारी दे दी जाएगी। और यदि आप इंटरेस्टेड हैं थोड़ा स्वर के बारे में और गहराई से जानने के लिए तो आप इस कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और मैं आशा करता हूँ आप निश्चित रूप से इस कोर्स में अनेक चीज़ों को सीख पाएंगे, अनेक ऐसी बातें जो बहुत छोटी-छोटी दिखाई देती हैं लेकिन हम आमतौर पे साधना की दृष्टि से उन्हें इग्नोर कर देते हैं और आप उनको अपने जीवन में लाकर एक बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप जिसे साधना के मार्ग पर चलना कहते हैं वो कर पाएंगे। और इसका थोड़ा सा शुल्क भी है, आप शुल्क से घबराएं नहीं। अगर आपको ऐसा लगता है कोर्स कर लेने के बाद कि आपके पैसे ख़राब हो गए या ये तो बहुत ही बेकार था, मुझे तो कुछ भी सीखने को नहीं मिला, अगर आपको ऐसा भाव आता है तो बिना कोई प्रश्न किए आपके सारे के पैसे जो हैं आपके जो आपने दिए आपको लौटा दिए जाएंगे। इस बात की आप बिल्कुल चिंता ना करें कि कोई ये स्कैम हो रहा है या जैसे ऑनलाइन जब चल रहा है ना आजकल, तो इस उस तरह की बात नहीं है। आप अगर साधना करना चाहते हैं तो छोटी-छोटी बाधाओं को पार करके आप अपने मन को थोड़ा और स्वतंत्र कीजिए और अपने आप को कंफर्टेबल कीजिए और इस कोर्स के लिए एनरोल कीजिए। और पंद्रह अक्टूबर को मैं एक लाइव सेशन लूँगा जो कि इस चैनल पर जो मेंबर हैं सिर्फ उन्हीं के लिए एक्सेसिबल होगा। पंद्रह अक्टूबर को क्यों? पंद्रह अक्टूबर को मैं आपको बताऊंगा, वो स्पेशली महिलाओं के लिए है, सच बताऊं तो। तो जो भी महिलाएं, जो भी विवाहित महिलाएं, माताएं, बहनें इसको देख रही हैं वो उसको अवश्य ही ज्वाइन करें, क्योंकि मैं उसमें बताऊंगा कि करवा चौथ का व्रत जो है आप कैसे धारण करें, कैसे उसका पालन करें। और क्योंकि यह चंद्र से जुड़ा है तो हमारा बहुत ही प्रिय टॉपिक है ये स्वर विज्ञान का। आपको मैं डिटेल से समझाऊंगा कि स्वर विज्ञान की दृष्टि से करवा चौथ का क्या महत्व है और कैसे करवा चौथ का व्रत प्रत्येक महिला को करना ही करना चाहिए, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो किसी और धर्म से संबंध रखती हो। सभी महिलाओं को, सभी विवाहित महिलाओं को करवा चौथ का व्रत रखना चाहिए और उनको किस प्रकार के शारीरिक और मानसिक लाभ होते हैं इस पर भी मैं विस्तार से आपको बताऊंगा। और इसका लाभ कैसे उनके पति को होगा। कई जो वामपंथी हैं इस बात का मजाक उड़ाते हैं कि उपवास बेचारी औरत करेगी और उसके पति को लाभ कैसे होगा? ये तो अत्याचार हो गया। और नहीं, आप विज्ञान को समझते नहीं, आप धर्म को जानते नहीं। इसलिए मैं आपकी सारी भ्रांतियाँ दूर करने के लिए आपको करवा चौथ व्रत के बारे में पंद्रह अक्टूबर को उसकी डेट के बाद मैं आपको टाइम मैं अनाउंस करूँगा, बाद में विस्तार से बताऊँगा। जो लोग भी लाइव आएंगे फिर उनके क्वेश्चंस का आंसर भी दूंगा मैं, और आप तब जान पाएंगे कि करवा चौथ का हमारे संस्कृति में, हमारे सनातन संस्कृति में क्या महत्व है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।